हेलो दोस्तों, स्वागत है भाई आपका हमारे चैनल AskRohit पर। और आज के वीडियो से यार हम एक सीरीज़ का स्टार्ट करने वाले हैं जिस पे मैंने प्लान करा हुआ है कि मैं 100 प्लस स्टैटिक टूल वेबसाइट जो है ना उसको चैट जीपीटी की मदद से यार जनरेट करूंगा। और साथ ही साथ हम यार सीखेंगे कि कैसे यार उन टूल वेबसाइट से यार हम जो है वो पैसे बना सकते हैं, ये एस ई ओ के झामे से हट करके सोशल मीडिया से कैसे ट्रैफिक ला सकते हो और बिल्कुल जेन्युइन तरीके से। ऐसा नहीं कि यार बना कुछ और रहे हैं, यूज़र को किसी और तरीके से कहीं पे भी भेज रहे हैं, ठीक है। आपको पता ही है यार इस समय जो है वो सोशल मीडिया से वेबसाइटों पर ट्रैफिक ला करके जो है वो अच्छी कमाई करी जा रही है। कुछ लोग एथिकल तरीके यूज़ करते हैं, कुछ लोग यार अनएथिकल तरीके यूज़ करते हैं। तो मैं एथिकली जो है ना आपको बताने वाला हूँ। साथ ही साथ आपके सामने चैट जीपीटी की मदद से यार हम पॉपुलर टूल जो होंगे जिसमें अच्छा सीपीसी अच्छा अर्निंग हो सकता है उनको बनाना सीखेंगे चैट जीपीटी की मदद से। और जो भी यार वो कोड होगा ना उसको यार मैं आप लोगों के साथ यार शेयर भी करूंगा। बट शेयर करने की कंडीशन ये, जिन लोगों ने भी यार ये जो मेरा चैनल है ना उसमें नीचे आप जब वीडियो प्ले करते होगे ना तो एक ज्वाइन का बटन दिखता होगा, तो जो मेंबर लोग हैं यार वो लोग यार कई सारे यार मेंबर लोग जुड़े थे ना, ठीक है, वो उनका यार ये डिमांड रहता था कि आप मेंबर को तो कुछ एक्स्ट्रा दे ही नहीं रहो। तो मैंने सोचा जो भी स्क्रिप्ट मैं जनरेट करूंगा ना यार वो मैं उन मेंबर लोगों के साथ जो है वो शेयर कर दूंगा। बाकी ट्यूटोरियल पूरा रहेगा, आप चाहो तो जाकर के चैट जीपीटी पे वो सारे प्रॉम्प्ट लिख करके खुद भी स्क्रिप्ट जनरेट कर सकते हो, इसमें पूरा ट्यूटोरियल रहेगा। और बाकी पूरा बना बनाया वो जो स्क्रिप्ट चाहिए यार वो सिर्फ मेंबर ओनली लोगों के लिए यार जो है वो अवेलेबल रहेगा, जो कि यार, अ, मेंबर्स जो भी इस चैनल पर जुड़े हुए हैं ना उनको यार मैं जो है वो शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो आप चाहो तो यार बहुत ही नॉमिनल सी चीज़ है, उसको जा करके आप यार ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। शायद एट्टी नाइन रुपीज़ के आसपास होगा मेंबर बनने के लिए। तो उनके साथ जो है वो स्क्रिप्ट जो है जो भी कंप्लीट यार मैं बनाऊंगा प्रॉम्प्ट करने के बाद, क्योंकि प्रॉम्प्टिंग में कुछ चीज़ें रहती हैं जो कि यार आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, नहीं तो आप एक अच्छा टूल वेबसाइट जो है वो नहीं बना पाओगे। चलो यार ट्यूटोरियल को जो है वो हम शुरू करते हैं, साथ में यार बहुत सारी बातें करेंगे यार, समझेंगे कॉन्सेप्ट को। और मुझे लगता है यार आप इस सीरीज़ को जो है ना वो आप बिल्कुल भी स्किप मत करना, ठीक है। क्योंकि यार देखो ऑर्गेनिकली रैंक करके ट्रैफिक लाना यार उसके लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप आज के टाइम पे तभी ला सकते हो जब आप लो कंपटीशन वाली कोई चीज़ पकड़ रहे हो। बट हाई कंपटीशन वाली हाई सीपीसी वाले निश में ऑलरेडी बहुत सारे लोगों ने यार काम कर रखा है, तो उस पर कैसे काम कर सकते हो, उस पर हम ट्रैफिक ला सकते हैं सोशल मीडिया की मदद से, वो भी बिल्कुल एथिकल तरीके से। वो सब जो है हम इसमें प्रैक्टिस करने वाले हैं, समझने वाले। चलो मैं आपको लेकर चलता हूँ सबसे पहले कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। सबसे पहले भाई ये अपना चैनल AskRohit ना सब्सक्राइब किया हो तो भाई अब तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हंड्रेड प्लस मैंने टारगेट रखा है कि यार मैं कम से कम ना सौ tool static tool website popular tool website बनाऊंगा, क्योंकि ट्रैफिक लाने के लिए अब हमको माथामारी नहीं करनी है उस तरीके की कि हमें गूगल में रैंक करवाना है, दुनिया भर की चीज़ें। हम सोशल मीडिया का इस्तेमाल करेंगे और कैसे करेंगे वो सारे कॉन्सेप्ट भी यार मैं आपको समझाने का ट्राई करूंगा। एक ब्रांड बिल्डिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो हम चीज़ों को लेकर के चलेंगे। ये नहीं क्विक मैं कि वीडियो कुछ और डाला, किसी और वेबसाइट भेज रहा, फिर आपका adsense बैन हो जाएगा, ये सब समय झमेला रहता है, ठीक है ना। ये ट्रायल ट्रस्टेड है, मैं खुद भी ये चीज़ें यार कर चुका हूँ, तो उसके बिहाफ पर जो है ना मैं आपको सारी चीज़ें जो है वो बताऊँगा। तो सबसे पहले तो भाई ये चैनल अपना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को भी यार ध्यान से लाइक कर देना। तो सबसे पहले यार टूल हम स्टार्ट करते हैं SIP calculator.
कल मैंने कुछ प्रॉम्प्ट लिखे लंबे चौड़े, इस स्पेलिंग स्पेलिंग मिस्टेक भाई मत देखना, क्योंकि मैं भाई बार तड़ा तड़ा टाइप करता चला जा रहा था ना, और जब मैंने इसको जनरेट करा तब मेरे दिमाग में पूरा एक बढ़िया सा कॉन्सेप्ट आया, ठीक है। तो अब देखो मैंने एक लंबा चौड़ा प्रॉम्प्ट जनरेट करा एस I P calculator के लिए। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे भैया S I P calculator, S I P calculator में तो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है यार, कैसे हम रैंक करेंगे, कैसे क्या करेंगे। तो यहाँ तो भैया ने पहले ही क्लियर कर दिया यार, यहाँ पर तो हम रैंकिंग की बात ही नहीं करने वाले हैं, हमें रैंक करवाना ही नहीं है। हमें क्या करना है, इंस्टाग्राम रील, फेसबुक, जो फेसबुक पे या रील्स चलती है वो, और यूट्यूब शॉर्ट्स, इन तीनों चीज़ों का जो है वो सहारा लेना है। और कैसे काम करना है यार वो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट एक ओवरव्यू आपको देता हूँ, ठीक है ना। ओवरव्यू बढ़िया से दूंगा, जो बंदा दिमाग ले लगा के चला गया ना तो मुझे पूरी उम्मीद है यार कि आप जो है इस मेथड से सक्सेस हो पाओगे, आपका ना ही कोई adsense बैन होगा ना ही कुछ बैन होगा, ठीक है ना। और adsense अप्रूवल अप्रूवल सब मिलेगा, सिंगल पेज वेबसाइटों पे भी adsense अप्रूवल मिलता है। कुल मिलाकर के देखो जिस वेबसाइट पर ट्रैफिक आ रहा होता है और जिस निश पर एडवर्टाइज़र भरे पड़े हुए हैं मार्केट में, उस पर गूगल को adsense जो भी है ना उसको उसको जक मार करके अप्रूवल देना पड़ेगा भैया, क्योंकि इतना एडवर्टाइज़र ऐड चल रहा है तो उस पर तो आप जनरली क्या होता है, लो वैल्यू कई बार उन चीज़ों पर आ जाता है जिसमें क्या एडवर्टाइज़र ज़्यादा है नहीं, तब भी लोग थोक के भाव में वेबसाइट बनाए पड़े हुए। बट अगर आप ये फाइनेंस फाइनेंस वाले निश में कुछ बनाते हो, उसमें थोड़ा सा ट्रैफिक ड्राइव करके ले आते हो ना, तो यार फटाफट अप्रूवल वगैरह उसमें जो है वो हो जाएगा, चाहे वो सिंगल पेज का हो, चाहे तो आपने दस पंद्रह पोस्ट लिखी हो, कुछ नहीं। गूगल ने तो अपने ऑफिशियल में लिखा हुआ है ना, टूल वेबसाइटों पर अप्रूवल मिलता है, आपने ऑलरेडी यार बहुत सारी सिंगल पेज वेबसाइटों में adsense अप्रूवल देखा होगा। तो चलो यार हम बात करने वाले हैं फाइनेंस वाले जो कैलकुलेशन वाले टूल है उनको भी हम कुछ टच करेंगे, पंद्रह बीस टूल बनाएंगे, कुछ हेल्थ वाले टूल बनाएंगे, क्योंकि इसमें आपको पता ही है भाई इन दोनों तरीके के टूलों में ना तगड़े लेवल की एफिलिएट भी हो सकती है और तगड़े लेवल का जो है वो adsense अगर आप लगाओगे ना तो उस पर सी पी सी वगैरह भी मिलेगी। चाहे आप इंडिया टारगेट करो, चाहे आप यूएस टारगेट करो। अभी हम फिलहाल इंडिया की बात कर रहे हैं, आप यूएस को एआई के थ्रू रील्स वगैरह बना करके टारगेट कर पाए तो भाई वो एक अलग की बात है। तो चलो यार सबसे पहले मैं प्रॉम्प्ट बताता हूँ, एस I P calculator बनाने वाले हैं यार। मैं अगर यहाँ पे गूगल पे जाऊँ, यहाँ पर लिखूँ जा करके एस I P calculator, हमेशा पॉपुलर चीज़ को उठाएंगे। रील्स भी कैसी उठानी है, जब भी हो ना जिसकी रील्स ज़्यादा चल रही हो, जिसकी रील ज़्यादा वायरल हो रही हो, उसी के कॉन्सेप्ट को उठाना है। तो जो यहाँ टूल ज़्यादा पॉपुलर चल रहा है एस I P calculator लिखने पर जो लोग ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं एस I P calculator, उसका जो, जो मतलब कि डिस्प्ले है उसमें क्या-क्या फीचर्स हैं, हम उसी को लेकर के चलेंगे, क्योंकि लोग ज़्यादातर उसी के साथ फैमिलियर है, ठीक है। बट हम उसका कोड नहीं उठाएंगे, ठीक है। कोड उठाओगे इनकेस बिल्कुल एज इट इज़ वैसे डिज़ाइन कर दोगे तो भाई फिर वही कॉपीराइट वगैरह इन केस मारना चाहे तो मार सकते हैं, बट कोड लेवल पे वैसा कॉपीराइट नहीं रहता। तो हम ट्राई करेंगे थोड़ा सा डिफरेंट टाइप की चीज़ जो है वो जनरेट करने के लिए। और जो मैं आपके साथ कोड शेयर करूँगा ना उस पर भी लुक एंड फील जो है वो आपको अपने अकॉर्डिंग अकॉर्डिंगली बनाना है। तो पूरा डिटेल में चीज़ रहने वाली है भाई, वीडियो को स्किप मत करना। एक डिफरेंट टाइप की चीज़ों को लेकर के यार डिफरेंट तरीके से काम करने के अप्रोच के हिसाब से चल रहे हैं, क्योंकि भाई ऑर्गेनिक में भाई तगड़ा कंपटीशन है यार, वो तो देखो कोई डिनाई नहीं कर सकता गूगल की यार पल पल में जो है वो अपडेट निकलती रहती है। तो अब हम थोड़ा सब लोग वैसे ही चल रहा है ना कि यार सोशल मीडिया से ट्रैफिक लो, तो हम एथिकल तरीके से कैसे काम करें उस पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो बात करने वाले हैं।
तो एस I P calculator जब सबसे पहले लिखते हैं तो वेबसाइट कौन सी यार पहले रैंक हो रही है? पहले रैंक हो रही है भाई ग्रो। अब हम जाते हैं यार, ठीक है। आप ट्यूटोरियल भी सीख रहे हो कि यार आप खुद का भी आपके दिमाग में कोई आइडिया है तो आपको एक्चुअली में जो है वो चैट जीपीटी से किस तरीके से काम करवाना है आपको वो भी समझ में आएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या हुआ, यहाँ पर आ गया एस I P calculator में इसकी फंक्शनैलिटी देखिए अच्छा क्या है, मंथली इन्वेस्टमेंट है, लमसम, ये दो फीचर इन्होंने दिए हुए हैं। थोड़ा ग्राफ में भी हमको चीज़ दिखाई देते हैं, ठीक है। हमारा बेसिक सिस्टम तैयार हो गया। नीचे जो है वो हमारे कुछ जो है इन्होंने वो कंटेंट वगैरह लिख दिया, वो आप अपने अकॉर्डिंगली लिख लोगे। तो हमें ये कुछ इस तरीके का टूल बनाना है। बाकी अलग अलग वेबसाइटें खोल के देखोगे तो आपको थोड़े थोड़े डिफरेंट फीचर दिखेंगे, बट मैं यार पॉपुलर को ही लूँगा क्योंकि ज़्यादातर लोग जो है ना वो पॉपुलर जो टूल होते हैं उन्हीं के जी ओ आई को जो है वो यूज़ करते करते उन दिमाग में कुछ वैसे ही छप चुका होता है, ठीक है। और बाकी हमें रैंक तो कराना नहीं है ना, रैंक हम कर पाएंगे क्योंकि देखो एस I P calculator जब, जब आप लिखोगे ना तो ग्रो, एंजल वन, सारे जो जो ब्रोकिंग वाले प्लेटफॉर्म है ना, ई टी मनी, ये सब आ रहे हैं, ठीक है। एक एस I P calculator किसी ने E M D domain book कर रखा उसका आ रहा है, बट ये पहले टॉप पे रैंक करता था, बट धीमे धीमे जितने भी ये ब्रोकर वाले कंपनीज है ना वो धीमे धीमे बनाती जा रही है और सब वही रैंक करती जा रही है। देखो म्यूचुअल फंड सही है ना, बजाज हो गया, आई सी आई सी आई, सारी बैंकों की साइट आ रही है। तो इस कीवर्ड पे आप ये सोचो कि मैं यहाँ रैंक कर लूँगा गूगल में, भूल जाओ, कोशिश ही मत करना ये चीज़ करने की, ठीक है ना। क्योंकि ऑलरेडी जो ई एम डी डोमेन पे ये वेबसाइट टॉप पे रैंक कर रही थी ना भाई, ये आ चुकी है नीचे, ठीक है ना। तो आपको जो है वो मैं एक तरीके का जो होता नहीं, भ्रम में भी नहीं रख रहा हूँ कि नहीं मैं बनाओ गूगल में रैंक कर जाओगे, ये है वो है, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। जो है वो चीज़ है। कैसे सेम इतने कॉम्पिटिशन वाले टूल से पैसा बन सकता है, क्योंकि ट्रैफिक ही तो लाना है, ठीक है। सोशल मीडिया से भी ला सकते हैं, उसके बारे में भी चलो बात करेंगे, पहले टूल बनाने के बारे में देखते हैं, कॉन्सेप्ट समझते हैं। तो मैं यार चैट जीपीटी पे गया, मैंने एक लंबा चौड़ा प्रॉम्प्ट लिखना है, स्पेलिंग मिस्टेक इग्नोर मारना, ग्रामर को इग्नोर मारना। मैंने फटाफट जो कॉन्सेप्ट था एक ही बार में टाइप करके लिख दिया, बस। अब क्या लिखा है वो मैं थोड़ा बता दूँ किस तरीके का मैंने प्रॉम्प्ट दिया। इसके लिए थोड़ा सा आपको जो है वो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, हल्का सा थोड़ा सा डेवलपर पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो आपकी थिंकिंग होनी चाहिए। कैसे, create S I P calculator tool using H T M L C S S JavaScript, there should be, यहाँ लिखा देखो दीज लिखा, there should be two tabs, one is for S I P and second one is for lump sum. मैं इसी को ही जो है वो क्रिएट करना चाह रहा हूँ, ठीक है ना। जो हम ये ग्रो वाला देख रहे थे ना, देखो उसमें दो टैब बने हुए थे एस I P और लमसम के। ये देखो एस I P का अलग है और लमसम का अलग है। तो मुझे भी यार सेम दो टैब चाहिए, क्योंकि भाई लोग लमसम भी इन्वेस्ट करते हैं, एक बार में भी जो है ना लोग मनी इन्वेस्ट करते हैं और मंथली बेसिस पे एस I P वगैरह भी करते हैं। तो दोनों फीचर जो है हमें चाहिए अपने एस I P calculator पे। ये हमने यहाँ पे बोल दिया। उसके बाद On clicking on S I P tab, देखो क्लिकिंग हो गया, क्लिकिंग की जगह on clicking on S I P tab there should be three text box, monthly investment, expected return per annum in percentage and time period, ठीक है, टाइम पीरियड होना चाहिए। ऑन ऑन की अप फंक्शन, अब ये देखो जो ऑन की अप फंक्शन है ना, उस वो जो डेवलपर है ना वही समझ सकता है कि ऑन की अप फंक्शन क्या होता है। तो उसको मैंने इसको उस पॉइंट ऑफ व्यू से बोल दिया है कि यार ऑन की अप फंक्शन, ऑन की अप का मैं थोड़ा सा सिस्टम समझा देता हूँ। जैसे ही इनपुट बॉक्स रहता है, जैसे ही मैं प्रेस करके बटन को छोड़ूंगा ना कीबोर्ड में, तो ये जो है ना यहाँ पर वो जो है वो फंक्शन जो भी हमने जावास्क्रिप्ट बनाया होगा वो जो है वो कॉल हो जाएगा, मतलब कैलकुलेशन चल जाएगी। ऐसा नहीं कि कोई बटन वटन हमें क्लिक करनी पड़ेगी। जैसे यहाँ पर डेटा में कुछ भी चेंज होगा, आप देखो नीचे कैलकुलेशन चेंज हो रही, तो हमें भी यही फंक्शनैलिटी चाहिए। इसलिए जो है मैंने इसको बोल दिया भैया ऑन की यह फंक्शन पर जो है सारा कैलकुलेशन चलना चाहिए। अब यहाँ पे देखो on clicking on S I P tab three और यहाँ पे क्या लिखा था, हाँ time period and on key function result should calculated with this detail. अब रिजल्ट कैलकुलेट होकर के हमें क्या क्या डिटेल मिलनी चाहिए, investment amount, estimated return, total amount, also display chart using Google chart. ठीक है, अब गूगल जो है ना, गूगल चार्ट वो एक एपीआई सिस्टम प्रोवाइड करता है जिसमें आप पाई चार्ट, बार चार्ट, बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके के चार्ट जो है वो डिज़ाइन कर सकते हो। बट यहाँ पर हमें सिंपल सा चार्ट चाहिए, तो हमारा जो है वो शायद पाई चार्ट वाले से ही काम हो जाएगा। मैंने सिर्फ यहाँ पे गूगल चार्ट लिख दिया, मतलब चैट जीपीटी भाई तुम डिसाइड कर लेना कौन सा चार्ट जो है वो सही से दिखाना है। तो यहाँ लिखा chart using Google chart, chart which display investment amount and estimated return. अब देखो यहाँ, अब यहाँ इन्वेस्टमेंट अमाउंट, ठीक है ना, मतलब कि जो जो है जो भी है चीज़ें ना वो चार्ट वगैरह में भी डिस्प्ले कर दे। अब जो दूसरा टैब उसकी बात कर रहे हैं एस्टिमेटेड रिटर्न, ठीक है, इन सेकंड टैब, ठीक है, यहाँ पे अब, अब यहाँ पे बात कर रहे हैं इन सेकंड टैब लमसम, ठीक है, when user click on the, तो यहाँ पे मैंने बोला है कि यार जो वो फर्स्ट टेक्स्ट बॉक्स आ रहा था जिसमें मंथली इन्वेस्टमेंट लिख रहा है, तो उसको जो है वो रिप्लेस कर दो आप जो है वो एनुअल, मतलब कि एक लमसम इन्वेस्टमेंट से जो है उस टैब को रिप्लेस कर दो, और भाई सारी फंक्शनैलिटी जो है वो वैसी ही रहेगी। First tab option, but make sure calculation should be accordingly. Calculation जो है वो भाई लमसम के अकॉर्डिंग अलग होनी चाहिए और जो है वो एसआईपी के अकॉर्डिंग अलग होनी चाहिए। ये मैंने पूरा प्रॉम्प्ट जो है वो दे दिया, समझ रहे हो। कुल मिलाकर जो मुझे करवाना है, जो मुझे चीज़ें चाहिए, थोड़ा सा मैंने ये देखो ऑन की या फंक्शन थोड़ा सा टेक्निकल लिख दिया, ठीक है ना, ताकि यार वो मुझे बटन क्लिक पे नहीं चाहिए, मुझे जो है वो बंदा जैसे ही उस पर टाइप कर रहा हो या चेंजेस कर रहा हो, आप थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन भी कर सकते थे यहाँ पर डिटेल में। जैसे मैंने की फंक्शन लिख दिया तो मुझे ज़्यादा नहीं लिखना पड़ा। वैसे आप यहाँ पर एक्सप्लेन कर देते कि जैसे ही बंदा जो है वो टाइप कर रहा है, ठीक है, टाइप करने के बाद जैसे ही, लेकिन लिखना ही पड़ेगा यार वो चीज़ ना, तब वो अच्छे तरीके से उसकी अंडरस्टैंडिंग होगी। बाकी मैंने ये चीज़ लिखा, उसके बाद यार मेरे को ना सिंगल पेज का एक कोड मिला, ये देखो। अब इसमें अगर आप ध्यान दोगे, जो मैंने बोला था कि जो एसआईपी वाला उसकी कैलकुलेशन वाला फंक्शन अलग रखना और जो आ, ये जो लमसम वाला उसको अलग रखना, दोनों को उसने अलग करके अपनी ये कैलकुलेशन बना दी। अब हम इसको टेस्ट करते हैं। टेस्ट करने के लिए यार हम एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का यूज़ करेंगे जो कि है जे एस फिडल, इसमें भी ठीक है, जे एस फिडल को हमने यूज़ करा। यहाँ पर क्या है ना कि हम अपना देखेंगे कि कैसा आ रहा है, फंक्शनैलिटी वगैरह वर्क कर रही है नहीं वर्क कर रही है, ठीक है। मैं ये पहले से ही यहाँ पे ये चीज़ इसलिए लिख चुका हूँ कि अगर मैं आपके सामने यहाँ पे लिख लिखता ना तो यहाँ पे कई सारी प्रॉब्लम भी आती रहती है कोड पे, तो मैं नहीं चाहता तो वीडियो में अननेसेसरी का जो है वो टाइम वेस्ट हो, सीधे मुद्दे की चीज़ों पर बात हो, जितना छोटे से छोटा वीडियो जो है वो बन पाए।
और मैंने देखो यहाँ पर ये सारा कोड टाइप करा, इसको मैंने यहाँ पर रन करा, ठीक है। ये यहाँ पे हमें आउटपुट दिखने लगा। ये हमारा इस तरीके का जो है वो हमारा पूरा जो है यहाँ पर सारी चीज़ें आ रही है। अब इसमें दिक्कत थी, मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ समझाना चाह रहा हूँ, जो मेरे साथ चीज़ें हुई, जो मैंने समझा, जो मैंने चीज़ें करी। तो मैंने फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पे लिखा एक हज़ार मंथली इन्वेस्टमेंट, एक्सपेक्टेड रिटर्न में मैंने डाला ट्वेल्व और यहाँ डाला ट्वेल्व। आप देखोगे नीचे जो है वो बढ़िया से गूगल का चार्ट भी आ रहा है, ठीक है ना, यहाँ पे आ रहा है पूरा इस जगह पर बढ़िया से, जैसे हमको वहाँ पर दिखाई दे रहा था इसमें, ठीक है ना। ये देखो यहाँ पर है, और ये गूगल का फीचर होता है, फ्री एपीआई वगैरह मिलती है। बट इसमें प्रॉब्लम पता है क्या थी, जब मैंने इस डेटा को आपको बस देखो मेन ये चीज़ नहीं है कि बस कैलकुलेशन होने लगे, वो कैलकुलेशन सही हो रही है या नहीं सही हो रही है वो भी तो आपको देखना है। तो जब यार सेम डेटा हम यहाँ पर डालते थे, जब मैंने यहाँ पे सेम डेटा डाल करके देखा, फॉर एग्जांपल के लिए एक हज़ार मैंने यहाँ पर डाला, यहाँ ट्वेल्व परसेंट और यहाँ पर भी मैंने यहाँ ट्वेल्व डाला, तो इसका डेटा जो है वो अलग आ रहा था और इसका डेटा जो है वो अलग आ रहा था। यहाँ पर देखो ये डेटा अलग, मतलब ये भाई रॉन्ग कैलकुलेशन आ रही है। अब इसे कैसे ठीक करा जाए, प्रॉम्प्टिंग भी सीख रहे हो यार इस वीडियो में, ध्यान रखना, ठीक है। सिर्फ ऐसा ही नहीं है कुछ भी बना करके दे दें, हमको उसको जो है वो चेक करना, उसके बाद प्रॉम्प्टिंग अब कैसे सही करा जाए। कोड तो हमारे पास आ गया, बट यार यहाँ तो कैलकुलेशन मिस्टेक है। लमसम वाले को मैंने टेस्ट करा था, उसकी कैलकुलेशन जो है वो बिल्कुल एक्यूरेट परफेक्ट आ रही थी, बट ये एसआईपी वाले की कैलकुलेशन जो है वो सही नहीं आ रही थी। मैंने भाई फिर यार चैट जीपीटी के पास गया, मैं मैंने जो है चैट जीपीटी से बोला भैया the S I P calculation is wrong, here is the example. मैंने एक एग्जाम्पल के तौर पर उसको समझाया कि जब मैं मंथली इन्वेस्टमेंट एक हज़ार दे रहा हूँ, ठीक है, और जो एनुअल रिटर्न ट्वेल्व दे रहा हूँ, और ये जो है ये पीरियड जो है वो ट्वेल्व मंथ सेलेक्ट कर, ट्वेल्व ईयर सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो, तो जो एक्यूरेट रिजल्ट है उसमें जो है रिजल्ट मिल रहा है वो ये ये रिजल्ट मिल रहा है, ठीक है ना, एक्यूरेटली रिजल्ट ये होना चाहिए, ठीक है। अब मैंने जो है उससे बोल दिया भैया कि और जो फिगर है ना यार वो जो है वो डेसिमल में मत शो करो यार उसको, ठीक है ना, उसको यार आप जो है वो नॉर्मल जो है वो अपने हिसाब से जो है वो एक डेसिमल में जो है मुझे नहीं चाहिए, राउंड फिगर मुझे जो है वो डेटा चाहिए जैसे उसमें आ रहा था। अब मैंने जब ये चीज़ बोला तो उसने एक्सेप्ट करा, you are correct, the S I P formula in the code was slightly off, here is the correct calculation. उसने एक फॉर्मूला भी दिया और उसने एस I P calculation को जो है वो भाई यहाँ पर ठीक कर दिया। अब इसके बाद मुझे एक नया कोड मिला, ठीक है ना, और उसको जो है हम यहाँ पे देखेंगे और सेम यहाँ पर डेटा डाल के देखेंगे, तब देखो यहाँ पर क्या चीज़ आएगी। मैंने यहाँ पर लिखा एक हज़ार सेम, यहाँ पे मैंने लिखा ट्वेल्व और यहाँ पर भी मैंने जो है वो ट्वेल्व लिखा। ये देखो अब इसने बढ़िया कॉमा सेपरेटेड सब कुछ कर दिया, वो डेसिमल वाला भी सिस्टम जो है वो उसने हटा दिया। नॉर्मल हमें जो है वो राउंड फिगर में जो है वो चीज़ें मिल रही है, बिल्कुल इसी के तरीके। हमने कोई वेबसाइट का एक भी कोड जो है वो नहीं चुराया, ठीक है ना। निकालने को एज अ डेवलपर मैं निकाल सकता हूँ, बट यार देखो सिंपल सीधी चीज़ है कि आपको जो है वो नहीं निकालना। जब बढ़िया सी चीज़ आपको अकॉर्डिंगली एक यूनिक कोड बढ़िया से मिल करके मिल रहा है, एक यूनिक पेज डिज़ाइन हो रहा है, तो भाई उससे अच्छा क्या है, ठीक है। इन केस रैंक की अगर कोई पॉसिबिलिटी बनेगी, हालांकि एस I P calculation में नहीं है, बट और हम बहुत सारे जो हंड्रेड टूल्स बनाने वाले उसमें कुछ टूल ऐसे होंगे जिसमें हो सकता है इतना कंपटीशन ना हो, तो वो रैंक भी कर सकते हैं अगर उसमें सोशल मीडिया वगैरह से ट्रैफिक आ रहा है, ठीक है। तो बाकी आप यहाँ पर देखो ये जो है हमारा टूल्स रेडी हो गया। लमसम वाला भी यार बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है। अगर मैं एक लाख जो है वो यहाँ पर लमसम डाल रहा हूँ, सेम ट्वेल्व परसेंट का रिटर्न मिल रहा है ट्वेल्व ईयर तक, देख सकते हो लमसम वाला भी जो है हमारा यहाँ पे कैलकुलेशन इस तरीके से जो है वो कुछ चल रहा है, ठीक है। बढ़िया से पूरा ग्राफ व्राफ जो है वो सॉलिड तरीके से आ रहा है। ये हमारा यहाँ पर टूल बन गया। पूरा समझेंगे यार, टूल को सेटअप भी करेंगे, होस्टिंग होस्टिंग में जाकर सब चीज़ करेंगे और कैसे करना है क्या करना है वो सब भी पूरा डिटेल में समझेंगे। हो सकता है वीडियो लंबा हो जाए, बट चलो यार कोई नहीं, आपको पूरा जो है वो नॉलेज देने का ट्राई करेंगे। ये सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं और ये देखो, ठीक है ना। अब ये हमारा कैलकुलेशन हो गया। बाकी यार मैंने थोड़ा सा और चीज़ें इसमें करवाई, और चीज़ें क्या करवाई वो भी आप देख लो। यहाँ पे मैंने कुछ और प्रॉम्प्ट लिख के मैंने बोला यार ये जो टूल है ना यार इसको यार बूट स्ट्रैप में कन्वर्ट कर दो और थोड़ा सा अच्छा लुक वो हो जाए, तो उसने बूट स्ट्रैप की लाइब्रेरी भी ऐड कर दी। यहाँ पे देखो लिखा होगा use Bootstrap to make it mobile friendly, ठीक है। हालांकि ऑलरेडी मोबाइल फ्रेंडली था बट स्टिल यहाँ पर देखो मैं यहाँ पर जाता हूँ, अब ये बूट स्ट्रैप वाला देखो डिज़ाइन, ठीक है ना। तो जो फाइनल कोड होगा वो मैं आपको दे दूंगा। यहाँ पर देखो, ये देखो देख सकते हो इनपुट बॉक्स बढ़िया से चेंज हो गया, सारी चीज़ें हो गई यहाँ पर चेंज। मैं वापस से यहाँ पर एक हज़ार लिखता हूँ, ट्वेल्व परसेंट और ट्वेल्व ईयर, ये देखो इस तरीके का हमारा कुछ जो है डिज़ाइन होगा। बाकी इसको आप चाहो तो यहाँ पर भी शिफ्ट कर सकते हो, बट यार मोबाइल में तो ऑटोमेटिकली वो नीचे आ जाएगा, ज़्यादातर पब्लिक रील्स देखेगी आपको कुछ करेगी तो मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मोबाइल से ही आएगी, तो हमें सब कुछ जो है वो ऐसी इसी फॉर्म में चाहिए। फिर यार मैंने इससे बोल दिया यार ऐसे ही और नीचे कि यार एक काम करो यार कि भैया चैट जीपीटी वाले भैया कि यार कुछ ना इंपॉर्टेंट पेजेस हैं यार, हेडर फुटर भी ऐड कर दो और कुछ इंपॉर्टेंट पेजेस भी ऐड कर दो, जैसे कि home, about us, privacy policy, terms and conditions and contact us, ठीक है, इस तरीके का ऐड कर दो। फिर कोड दो, ये इसने कोड और बना करके दे दिया। तो मैं यहाँ पे गया, भाई सिंगल लाइन ऑफ कोड भी हम नहीं लिख रहे हैं, बेसिक बस आइडिया होना चाहिए कैसे चीज़ें काम कर रही। मैंने यहाँ पर जो इसको रन करा और आप देखो यहाँ पर जो है ये देखो यहाँ पर देखो हमारा पूरा बढ़िया से पेज डिज़ाइन होकर के आ गया, सारे यहाँ पर जो है वो पेजेस वगैरह भी बने हुए हैं, यहाँ पे फूटर भी आ गया और इसने इसका नाम बाय डिफ़ॉल्ट रख दिया फाइनेंस कैलकुलेटर, आप जो चाहो वो यहाँ पर नाम रख सकते हो। तो ये हो गया यार ये कोड। अब ये जो फाइनल कोड है ये सारा फाइनल कोड, इतना सारा है जो फाइनल कोड है जो मैंने अलग अलग प्रॉम्प्ट दे करके यहाँ से जनरेट करवाया। तो भैया जो हमारे मेंबर वाले लोग होंगे ना, यहाँ पर जो कम्युनिटी टैब में रहता है उसमें मेंबरशिप वाला जो रहता है उसमें जो लोग होंगे यार उनको मैं ये कोड जो है उसमें शेयर कर दूंगा, उनको मिल जाएगा। आप चाहो ठीक है ना तो आप यार वो मेंबर वगैरह ज्वाइन कर सकते हो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें जो है वो आपको शेयर ही कर दी कि मैंने कैसा कोड जनरेट करवाया, कैसे प्रॉम्प्टिंग करी। आप जा करके चाहो तो अपना खुद का भी कोड वगैरह जनरेट करवा सकते हो, बट कैलकुलेशन जरूर वेरीफाई करना, क्योंकि जो Calculator Tool कई बार आप जनरेट करवाते हो चैट जीपीटी से ना यार, वो समझ नहीं पाता कैलकुलेशन को, ठीक है ना। तो वो वो कई बार कैलकुलेशन रॉन्ग रहती है, उसको सही से चेक करना। उसके बाद क्या है, अगर कैलकुलेशन रॉन्ग हो तो उसको एग्जांपल दे करके समझाया कि भाई ये ये इनपुट डाल ले तो ये ये आउटपुट हमें मिलना चाहिए, फिर वो कैलकुलेशन को जो है वो सही, कई बार तब भी कैलकुलेशन सही नहीं हो पाती है, फिर कुछ और दिमाग लगाना पड़ता है। तो वैसा करके जो चीज़ हमें चाहिए वो तो हमें उससे निकलवानी पड़ेगी। तो ये हुआ। अब इस कोड को जो हमारे सामने आया इसको आप सेटअप करते हैं होस्टिंग पे। पहली बात तो देखो ये सिंपल टाइप के जो टूल होते हैं सिंगल पेज स्टैटिक, इसके लिए मैं कभी आपको नहीं रिकमेंड करूंगा कि आप वर्डप्रेस पर जाओ। वर्डप्रेस यार एक लेंदी प्लेटफॉर्म है, ऐसे छोटे मोटे टूल बनाने के लिए वर्डप्रेस प्लेटफॉर्म नहीं है, बट ऐसे ही छोटे छोटे टूल बना करके लोग मोटा पैसा भी कमा रहे हैं, आपने देखा होगा।
तो हमें रखना है लाइट वेट, जितना कम से कम हम जो है वो चीज़ों को यूज़ करेंगे, ठीक है। अन्य आप जब वर्डप्रेस इंस्टॉल करते हो उसमें जाने कितनी लाइब्रेरी कॉल हो रही होती है, जाने क्या क्या बिहाइंड द सीन चल रहा होता है, आपको समझ में ही नहीं आ रहा होता है, तो वो यार थोड़ा सा लेंदी हो जाता है। प्लस नए नए वर्जन वर्डप्रेस के आते रहते हैं, डिप्रिकेट होते रहते हैं प्लगइन, इसमें ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। आप H T M L C S S JavaScript कर रहे हो, एक बार डाल दी, काम खत्म। अब उसके बाद मेजर फोकस करना है ट्रैफिक लाने के ऊपर, उसके ऊपर भी थोड़ा सा हम बात करेंगे इस वीडियो पर। देखो हमें ये मिला सबसे पहले कोड। अब यार देखो जब सोशल मीडिया से ट्रैफिक लाना हो तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है डोमेन नेम। डोमेन नेम आपका जो है वो सॉलिड होना चाहिए। अब इसके देखो दो रास्ते, एक तो ये है कि आपके पास पहले से कोई डोमेन है जिस पे adsense अप्रूवल वगैरह चल रहा है, उसमें सब डायरेक्टरी पे आप ये चीज़ बना सकते हो। चलो उसका पहले ट्यूटोरियल देख लेते हैं, फिर मेन डोमेन का भी कॉन्सेप्ट समझेंगे कैसे जो है वो थोड़ा सा रील से प्रमोट करके यहाँ पे लोगों को लाया जा सकता है। चलो भाई, तो यार मैं यहाँ पर Hostinger में हूँ। Hostinger में मैंने एक यार एक मैंने एक कोर्स बनाया हुआ था ना, पूरा डिटेल में अगर आपको समझना हो ना यार, tool website, tool website course AskRohit, ऐसे करके जो है वो आप टाइप कर देना, सिंपल सा, ठीक है ना। ये देखो आपको मिल जाएगा। इसमें चार महीने पहले मैंने बनाया था, था इसमें प्रॉपर आपके सामने ही डोमेन नेम खरीद करके उसको सेटअप करके उसमें किस तरीके से हम टूल वेबसाइट को रन करते हैं, पूरा ट्यूटोरियल आपको यहाँ पर जो है वो मिल जाएगा डिटेल में। तो मैं यहाँ पर डोमेन नेम खरीद वरीद नहीं रहा हूँ भाई यार, वीडियो में डोमेन नेम खरीदेंगे तो अननेसेसरी का लॉस है ना सिखाने के लिए। तो यहाँ पर यही जो डोमेन नेम उस समय मैंने खरीदा था, रैंडम नेम जनरेटर लिस्ट, ठीक है ना, उसी पर ही ये जो टूल है वो हम सेटअप करने वाले हैं। और बाकी आपको पूरा ट्यूटोरियल देखना हो तो आप इस वीडियो को देख लेना। बाकी बाकी अगर देखो स्टैटिक सिंपल टाइप के टूल बनाने हैं, आप चाहो तो Hostinger वगैरह की होस्टिंग ले सकते हो, लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। उस पर आपको एक कूपन कोड भी मिल जाएगा यार, उससे आपको जो है वो एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। प्लस एडिशनल मैं आपको एक चीज़ ऑफर करता हूँ, क्योंकि जब आप मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के थ्रू होस्टिंग लेते हो तो मुझे एक सेट ऑफ कमीशन ही मिलेगा, ठीक है। जेन्युइन सी चीज़ है, कोई छुपाने वाली चीज़ नहीं है। एक सेट ऑफ कमीशन मिलेगा, उस कमीशन को जस्टिफाई करने के लिए, ठीक है ना, आप मेरे से 20-25 मिनट की जो है वो प्राइवेट पे या कॉल पे वगैरह पे बात कर सकते हो। आप मेरे को जो इनवाइस है वो इंस्टाग्राम पे मेल कर देना, इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर देना, मैं देखूंगा, उसको वेरीफाई करूंगा, उसके बाद इंस्टाग्राम के थ्रू जो है वो हम फ़ोन पे बात करेंगे। जो भी आप कॉन्सेप्ट करना चाह रहे हो, जो भी आप पूछना चाह रहे हो, समझना चाह रहे हो ब्लॉगिंग के फ्यूचर के बारे में, टूल वेबसाइट के फ्यूचर के बारे में, कितना कमा सकता हूँ, नहीं कमा सकता हूँ, क्या कॉम्पिटिशन, जो भी डाउट हो आप मेरे से जो है वो पूछ सकते हो। ये एडिशनली मैं चीज़ कर सकता हूँ, क्योंकि आप भाई मेरे लिंक से होस्टिंग ले रहे हो, मेरे को एक सॉर्ट ऑफ कमीशन मिल रहा, तो भाई मैं आपको जो है वो फ्री कंसल्टेंसी प्रोवाइड करूँगा बीस पच्चीस मिनट की, ठीक है। ये भाई मेरी तरफ से एक और एडिशनल चीज़ जो है वो आपके लिए फ्री रहेगी। चलो बैक टू द टॉपिक आते हैं। यहाँ पर जो है, यहाँ पर पूरा मेरा डोमेन सेटअप है ऑलरेडी यार, इसमें एक साइट चल रही है, ठीक है, मैंने यहाँ पे डाली थी आ, सब ऐसे ही यहाँ से। बाकी कुछ यार गिटहब से भी स्क्रिप्ट वगैरह लेंगे, काफ़ी बढ़िया बढ़िया बड़े बड़े पीएचपी वाले प्रोजेक्ट ना, उसको भी हम लेंगे, क्योंकि यार कुछ ये देखो अभी ये, ये टूल चल रहा है, इसको हटा करके यहाँ पर हम ये सेट करते हैं। सबसे पहले तो क्या करते हैं ना, हम ये बात कर रहे थे ना कि मान लो किसी डोमेन पर adsense अप्रूवल है तो सब डायरेक्टरी पे कैसे चीज़ों को बना करके हम फिलहाल उसका बेनिफिट ले सकते हैं और उसको में भी आप रेफर कर सकते हो, ठीक है, रील बना करके, वो सेम ही कॉन्सेप्ट रहेगा। तो चलो सबसे पहले यहाँ पर एक सब डायरेक्टरी बनाने का ट्राई करते हैं। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पर ये होस्टिंग वाले सेक्शन के अंदर जब आप ले लोगे ना डोमेन, सब कुछ कर लोगे तो आपको कुछ इस तरीके का पैनल दिखाएगा। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ मैनेज में, ठीक है ना, मैनेज में क्लिक करूँगा, ऐसा पैनल खुल जाएगा। मुझे जाना फाइल मैनेजर के अंदर, ठीक है ना, फाइल मैनेजर के अंदर मैं गया और फाइल मैनेजर में अगर वर्डप्रेस वाला सिस्टम ऑलरेडी आपके पास है तो उसके अंदर भी फाइल मैनेजर का प्लगइन होता है, वो इंस्टॉल करके सेम चीज़ें कर सकते हो। अब मेन जो काम आपको करना है वो करना है पब्लिक एच टी एम एल के अंदर। ये जो पब्लिक एच टी एम एल देख रहे हो ना, इसके अंदर काम करना है। पब्लिक एच टी एम एल के अंदर का ये सारा कोड है जो रन हो रहा है, ठीक है, और रन हो रहा है तो हमारे सामने ये जो है वेबसाइट खुल ली। अब मुझे यहाँ पर एक सब डायरेक्टरी क्रिएट करनी है जो कि होगी एस I P calculator, ठीक है। एस I P calculator मैं लिखूंगा तो यार मेरे को जो है वो यहाँ पर साइट खुलनी चाहिए। मैं यहाँ पर जो है वो जाता हूँ, ठीक है ना, मैं यहाँ पर सॉरी कहाँ पर, यहाँ पर मैं यहाँ पर जो है वो एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे गया, मैंने यहाँ पे लिखा S I P calculator, S I P calculator लिखा, कैलकुलेटर लिखना मैंने कर दिया क्रिएट, क्रिएट हो गया। अब मेरे को एक फाइल क्रिएट करनी है इंडेक्स नाम की, index dot H T M L simple create कर दो, बस कुछ नहीं करना। और जो इमेजेस वगैरह डालनी है वो भी आप यहीं पर डाल करके उसको जो है वो लिंक कर देना। मैंने किया क्रिएट, यहाँ पे मैंने नॉर्मल लिखा एस I P calculator, ताकि हम ये टेस्ट कर ले कि हाँ भाई ये जो है, sorry S I P calculator, ये जो है वो सही से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अब ये देखो यहाँ पर जो मैंने खोला था ना ये, अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आप देखो यहाँ पे लिखा गया एस I P calculator, but यहाँ पर हमें कॉपी पेस्ट मारना है वो कोड। ये था ना हमारा कोड जो चैट जीपीटी ने हमको कोड दिया था, वो जो है वो हमें देखो यहाँ पे है ना सारा कोड, इसको मैं यहाँ से सीधे control A control C copy मारता हूँ और जो है इसको हम यहाँ पर जो है वो, अ, इंडेक्स में के अंदर इसको डिलीट करके यहाँ पर हम जो है पूरा पेस्ट मार देते हैं। ये देखो इसको कर देते हैं सेव। अब यहाँ पर आप क्लिक करके देखोगे तो हमारा एस I P calculator जो है वो पूरा यहाँ पर आ चुका है। मैंने यहाँ पर लिखा सॉरी वन थाउजेंड, ठीक है ना, फिर यहाँ पर मैंने लिखा ट्वेल्व, यहाँ पर लिखा ट्वेल्व, ये देख सकते हो ये पूरा फंक्शनैलिटी वर्क कर रहा है। बाकी आप इसमें चाहो तो और इन्हेंसमेंट कर सकते हो, सेम कोड को लेना, चैट जीपीटी को वापस से देना और उसमें कुछ चेंजेस करवाने हो तो आप इस तरीके के प्रॉब्लम दे सकते हो। आप सबसे पहले कोड दे देना, उसके बाद चैट जीपीटी से बोलना भाई इसमें ये कर दो, उसमें वो कर दो, उसमें वैलिडेशन लगा दो, ऐसा कर दो, वैसा कर दो, इसको इधर शिफ्ट कर दो, वो उसी कोड में एडिट वगैरह करके आगे भी चीज़ें जो है वो करता रहेगा। तो आप वो जो स्टार्टिंग में मेहनत थी उससे जो है वो बच जाओगे। तो ये चीज़ है, इस तरीके का हमारा टूल यहाँ सेटअप हो गया। अब क्या है ना, अब ट्रैफिक कैसे लाया जाए, ट्रैफिक रील बना करके। सबसे पहले तो क्या करोगे ना, फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे एस I P calculator, सिर्फ एस I P calculator का जो है ना वो भैया एक चैनल बना लो जिसमें सिर्फ एस I P की बात होगी। एस I P एक बहुत बड़ा डोमेन है, ठीक है, जिसमें आप यार स्टॉक उठाया करोगे, उनकी इस तरीके की रील बहुत ज़्यादा चलती है, इसमें देखोगे बहुत व्यूज़ आ जाते हैं, मिलियन मिलियन व्यूज़ पे।
उसमें सबसे पहले तो आप एसआईपी के बेनिफिट बता रहे हो, या कोई ऑलरेडी रील चल रही हो ट्रेंडिंग में पॉपुलर जिसमें अच्छे खासे व्यूज़ आ रहे हो, उसको उठाओ और उसके बाद अपना थोड़ा सा पार्ट इंटीग्रेट कर दो जिसमें आपको जो है वो बंदे को अपनी वेबसाइट पे भेजना है। अब क्योंकि वीडियो में, रील में एसआईपी कैलकुलेशन से रिलेटेड ही बात हो रही है, ठीक है, और बंदे को आप एक एसआईपी कैलकुलेटर वाली वेबसाइट पे ही भेज रहे हो कि अगर आपको कैलकुलेट करना है तो ये एक बेस्ट टूल है, थोड़े से अपने टूल्स के बेनिफिट बताओ, चीज़ें बताओ, कुछ ऐसा हुक क्रिएट करो कि बंदा जो है वो आपकी वेबसाइट पर जाए, ठीक है। और उसके लिए सिंपल वही जो आपका डोमेन नेम हो उसको टाइप करना, आगे S I P calculator word type करवा देना। और इससे भी बेस्ट ये रहेगा कि अगर आप इंडिविजुअली कोई डोमेन लेते हो, जैसे कि एस I P calculator, ठीक है, ई एम डी डोमेन, तो भाई नहीं रैंक करेगा। एस I P calculator जो है वो आपने मान लो एक ई एम डी डोमेन ले लिया डॉट आई ओ डॉट कुछ, और आप यहाँ से बोलोगे जाके गूगल में टाइप करके मेरी वेबसाइट पे चले आना, कोई नहीं जा पाएगा। सबसे बेस्ट इसमें रहेगा ई एम डी डोमेन लेने के बाद उसको आपको कुछ नंबर ऐड करने पड़ेंगे, जैसे कि 99, S I P calculator 99, ताकि वो बिल्कुल यूनिक डोमेन बन जाए। 99 जब कोई बंदा टाइप करे तब वो जाए एस I P calculator वाली वेबसाइट पे। देखो यहाँ बता रहा ना, S I P calculator ninety nine dot com या डॉट इन, ऐसा डोमेन करके जब बंदे को भेजोगे तो आपका वेबसाइट जो है वो टॉप पे आएगा। कुछ नंबर्स वगैरह जो है वो उस पर एड ऑन कर दो, जिससे वो, वो जो है ना वो बिल्कुल यूनिक बन जाए। बहुत सारे पॉपुलर डोमेन में यार नंबर रहते हैं ना यार, जैसे कि न्यूज़ 24 में 24 वर्ड है, ऐसे बहुत सारे 99 एकड़ में 99 वर्ड है, ठीक है। तो ऐसे करके आप थोड़ा सा अपने डोमेन को यूनिक बनवा सकते हो, इससे थोड़ा सा और ऑथेंटिक होगा। पर दिक्कत क्या होती है ना, कई बार स्टार्टिंग में आपको adsense अप्रूवल जो है वो नहीं मिल रहा होगा, आपको चाहिए कि यार तुरंत से तुरंत ही चीज़ें करनी है, तो आपको एक adsense अप्रूव्ड वाली चीज़ में चाहिए। बाकी अगर आप रील बना करके एक ई एम डी डोमेन पर ट्रैफिक भेजोगे तो कुछ समय बाद आपकी सिंगल पेज वेबसाइट पर भी adsense अप्रूवल मिल जाएगा। adsense तो बेनिफिट है ही, प्लस क्यों एस I P calculator और ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है, क्योंकि जो आपका ये कैलकुलेटर वाला टूल रहेगा इसमें नीचे जो है ना वो आप एफिलिएट वगैरह भी लगा सकते हो ग्रो के सब जगह से कि भाई अगर स्टॉक मार्केट में या ट्रेडिंग अपना कोई अकाउंट खोलना है तो आप जा करके यहाँ से चूज़ कर सकते हो। तो वहाँ से कई बार बंदे जो है वो क्लिक करके अपना अकाउंट खोलेंगे तो उस पर भी आपको बहुत अच्छा कमीशन मिलता है। यूट्यूब पे आपने देखा ही होगा जो लोग यार शेयर मार्केट से रिलेटेड वीडियोज़ वगैरह बनाते हैं उनके डिस्क्रिप्शन में रहता है। इवन मेरे डिस्क्रिप्शन में भी देखोगे तो Zerodha का आपको लिंक मिल जाएगा, अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो उस पर क्लिक करके आप इन्वेस्टमेंट वगैरह कर सकते हो। और आपको देखो आपके पास एक डीमेट अकाउंट तो होना ही चाहिए, क्योंकि आपको वो रेफरल वाला लिंक मिले जा करके, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन मेरा Zerodha का लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करो। Zerodha जो है मेरे हिसाब से यार नंबर वन ऐप चल रहा है ऑल इंडिया में अगर हम देखें, उसके सबसे ज़्यादा यूज़र बेस उसी का ही है। तो उस पर क्लिक करके आप जो है अपना Zerodha पे वगैरह पे अकाउंट खुलवा सकते हो। फिर आपको ये जो है रेफर वाला जो एक लिंक होता है यूनिक लिंक, वो आपको मिल जाएगा, जो कि आप दूसरे लोग के साथ शेयर करके उससे पैसे वगैरह बना सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके का यार ये जो है वो कुछ कॉन्सेप्ट है, सारा कॉन्सेप्ट यार रील के ऊपर डिपेंड है। आप कैसी कितनी इंटरेक्टिव रील बनाते हो, उस रील के अंदर जो है वो आपको अपने टूल को जो है वो इंटीग्रेट करना है कि भाई यहाँ पर जा करके आप जो है आप एसआईपी वगैरह कैलकुलेट कर सकते हो, आप देख सकते हो जा करके। और टारगेट ऑडियंस इसमें क्या रहेगी, टारगेट ऑडियंस इसमें बिल्कुल बिगिनर वाली होनी चाहिए, ठीक है, जो जिनको अभी स्टॉक मार्केट के बारे में जानना है, मतलब कि आपके वीडियोस कैसे होने चाहिए, बिल्कुल बिगिनर होना चाहिए, एसआईपी होता क्या है, क्यों एसआईपी पे इन्वेस्ट करें, ठीक है। और अगर फॉर एग्जाम्पल के लिए टीसीएस के स्टॉक पर जो है वो हम एसआईपी करते हैं दस साल से, तो हमारा कितना मोटा अमाउंट बन जाता, कहाँ हम इन्वेस्ट करें। एक लाख रुपए मेरे पास है तो एक लाख रुपए को मैं एसआईपी में इन्वेस्ट करूँ या लमसम में इन्वेस्ट करूँ, ये सब जो है वो रील बनती है और मैं तगड़े लेवल पर जो है वो व्यूज़ आता है और उसी में ही आपको अपने टूल में इंटीग्रेट करके भेजना है। इससे होगा क्या, जो बंदा एसआईपी कॉन्सेप्ट समझने आ, आया है, आप बिल्कुल उसी बंदे को जेन्युइन टूल में भेज रहे हो, कोई adsense डिसेबल वाला झमेला नहीं है, कोई कुछ नहीं झमेला है, बेटर आपका और रहेगा। अगर आपको और थोड़ा सा सेफर साइड पे जाना है तो आप इजोइक या जो भी एड मैनेजर है उसका अप्रूवल ले सकते हो। बट जो मेरी चीज़ है, जो मैं समझ रहा हूँ, मैंने एक बार आपको लाइव स्ट्रीम में भी बोला हुआ था ना कि मैं इस चीज़ को एक दो साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। मैंने एक डेडिकेटेड चैनल जिसमें एक लाख सब्सक्राइबर होने वाले, जब एक लाख सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मैं खुद प्ले बटन दिखाऊंगा, उसमें करीबन अट्ठानवे हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर हो गए हैं, ठीक है ना। और उसमें हम बस यही करते हैं यार, जेन्युइन बिल्कुल हमने कंटेंट बना रहे हैं, उस जेन्युइन कंटेंट में जो है वो हमने अपने टूल वेबसाइट को इंटीग्रेट कर रखा जो कि उसी से रिलेटेड है, और कुछ ऑडियंस वहाँ पर जाती है और भाई मस्त जो है भाई वहाँ से भी पैसा बन रहा है एक तरीके से, वीडियो, वीडियो से भी बनता है, और जो लोग यार वेबसाइट पर जाते हैं तो वो आपका एक एक्स्ट्रा चीज़ हो जाती है, और प्लस वहाँ पर आप जो है वो कुछ अगर एफिलिएट उससे रिलेटेड चल रहा तो उसको भी आप प्रमोट कर सकते हो, तो एक और हो जाती है। तो कुल मिलाकर के एक कॉन्सेप्ट से जो है वो हमारे तीन सोर्स ऑफ अर्निंग बन गई, वीडियो, एफिलिएट, सारे ही चीज़ें जो है उसमें मर्ज हो गई जाकर, और adsense वगैरह भी। अब क्योंकि फाइनेंस कैटेगरी है, शेयर मार्केट कैटेगरी है, तो भाई अच्छा अर्निंग बनता है, इसीलिए हम कंपटीशन वाले टूल बनाएंगे यहाँ पर। हमें नहीं मतलब है, जैसे होता नहीं मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कितना कंपटीशन है, समझ रहे हो ना, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कितना कंपटीशन है, मैं तो बनाऊंगा और रील से ट्रैफिक लाऊंगा, समझ गए। तो ये जो है वो कुछ कॉन्सेप्ट है। बाकी यार यही था ट्यूटोरियल। स्क्रिप्ट जो है वो मेंबर्स लोगों के साथ यार मैं शेयर कर दूंगा ताकि आप इसको अच्छे से समझ पाओ, इंटीग्रेट कर पाओ, अपना प्लानिंग बना पाओ, जैसे यूज़ करना। और बाकी ये जो अबाउट अस के पेज है वो कैसे बनेंगे, प्राइवेसी पॉलिसी के पेज कैसे बनेंगे, उसके लिए जो मैंने ये, ये जो है ना इसको देख लेना। इसमें मैंने लास्ट में सब बताया है कि अबाउट अस का पेज जो कॉन्टैक्ट अस का पेज बता करे कैसे बताया कि एच टी एम एल में बनेगा। बाकी एक और चीज़ रिकमेंड करना चाहूँगा कि पंद्रह से बीस दिन एच टी एम एल और सी एस एस के सिर्फ थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लो, बहुत सारे ट्यूटोरियल पड़े हुए हैं, एक एक दो दो घंटे उनको देख लो, आपको ये स्टैटिक टाइप के ये अबाउट अस का पेज, कॉन्टैक्ट अस का पेज बनाना जो है वो आराम से आ जाएगा बिना किसी दिक्कत के। थोड़ा सा ये जो है वो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। इस तरीके के टूल के लिए मैं बिल्कुल भी आपको वर्डप्रेस जो है वो नहीं रिकमेंड करूँगा, ठीक है, लाइट वेट बनाने के लिए। इवन आप ये जो index dot H T M L मैंने फाइल बनाई ना, इसको आप साइज देखोगे ना इसका, ठीक है ना, वर्डप्रेस में तो आप ऐसे ही खाली खाली वर्डप्रेस इंस्टॉल करके उसको जिप बना के उसका साइज देखोगे या नॉर्मल वे में साइज देखोगे तो दो दो सौ एम बी पहुंच जाता है। इसका साइज देखोगे ना सौ दो सौ के बी का साइज होगा, इमेज से भी कम साइज होगा। बाकी कोई इमेज अगर इसमें अगर नीचे डाल दोगे, ऐड कर दोगे, कंटेंट लिख दोगे तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा एक एम बी तक पहुँच जाएगा। तो हमें इसको मूव करने में भी आसानी रहती है, लाइट वेट भी रहता है, ये सब जो है इसके बेनिफिट रहते हैं। तो I hope यार आपको जो है वो ट्यूटोरियल यार वगैरह पसंद आया होगा। और ऐसे ही ट्यूटोरियल ऐसे ही ट्यूटोरियल जो है मेरा टारगेट है किसी तरीके की स्टैटिक वेबसाइट को लाएंगे, थोड़ा कॉन्सेप्ट समझेंगे कि कैसे इस तरीके के टूल पे हम सोशल मीडिया से ट्रैफिक ला सकते हैं, अर्निंग वगैरह जनरेट कर सकते हैं। ऐसे हंड्रेड प्लस टूल बनाने का जो है वो, और बहुत छोटे छोटे टूल बनाएंगे, कोई बड़ा टूल बनाने की जरूरत नहीं है।
क्योंकि हमें तो सोशल मीडिया से ट्रैफिक लाना है ना, हमें थोड़ा ना क्या यहाँ से क्या बोलते हैं गूगल वगैरह से ट्रैफिक लाना है। तो हमें बहुत बेसिक बेसिक से टूल बनाने हैं कॉम्पिटिशन वाले। अब ये बताओ ना, ये जो ग्रो का टूल जो रैंक कर रहा है साइपी कैलकुलेटर, तो बेसिक टूल है ना, इसमें क्या है, कुछ नहीं है, बट ये रैंक कर रहा है, इसमें अच्छा खासा ट्रैफिक आ रहा है। अब क्योंकि ये गूगल में रैंक कर रहा है तो भाई हमारे पास पॉसिबिलिटी है नहीं गूगल में रैंक करने की, तो हम भाई सोशल मीडिया से ट्रैफिक लेकर के आएंगे। अब वो आपको थोड़ा बढ़ा चढ़ा करके अपने टूल के बारे में बताना पड़ेगा कि भाई आपका टूल बेस्ट क्यों है, उस एक आपको रील बना के रखनी पड़ेगी क्यों आपका टूल बेस्ट है, बंदा जाकर आपके टूल को क्यों यूज़ करे रील से, ठीक है ना। और बाकी वही स्ट्रेटजी है कि जब कोई बंदा कीवर्ड डाले तो वो आपके ही टूल पर जाए, वो सारा इंटीग्रेट करके आप जो है भेज सकते हो। इवन आप अगर डिस्क्रिप्शन में आप कोई लॉन्ग वीडियो बना रहे हो, डिस्क्रिप्शन में तो आप पूरा पूरा अपने टूल वेबसाइट का लिंक भी ऐड ऑन कर सकते हो, गूगल में टाइप करवा के भी वहाँ पे भेजने की जरूरत जो है वो नहीं पड़ती है। तो ये चीज़ थी भाई, आई होप यार आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं यार नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।